हे गाईज बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चानल दवनवन सावन में आज हम बात करेंगे मनपी के बारे में मुबाइल नंबर प्रोडिविलिटी के बारे में आप सभी लोग जानती होंगे हमने करीबन 6-7 मैंने पहले एक वीडियो बनाया था जह पूरा बामला यहां पर क्या है कैसे आपको फाइदा यहां पर पहुंचने वाला है इस बारे में हम अधिक जानने के लिए आप बने रही है हमारे साथ देख तरी आज को पूरा वीडियो तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हों कि आज के दिनों में MNP का जौरत सभी लोग को पढ़ता है सभी लोग यहां पर क्या करते हैं अगर कोई network उन्हें अच्छा नहीं लगता है अगर वो किसी company का sim card यूज कर रहे हैं तो उनके बहुत सारा option रहता है कि चलो हम दूसरे network में चले जाते हैं और जब से एटल आइडिया वुड़ाफुन ने एक फिक्स्ट वैलेटी वाला रिचार्ज वाला system करा था कि आपको रिचार्ज करना ही पड़ेगा तब से लोगों को बहुत सारा प्रॉब्लम्स हुआ था तब बहुत सारे लोग जीओ और बियाशनल में स्विच कर गया है और अभी भी M&P बहुत जोर जोर से लोग करवा रहे हैं अब देखो यहां पर क्या है कि ट्राइन ने नया रूल को यहां पर फाइनलाइस कर दिया है अब पहले क्या होता था बहुत से लोगों का यहां पर UPC code जेनरेट नहीं होता था उनका port मैसेज जा कर महज दो दिन का यहां पर कर दिया गया है और अगर आप किसी दूसरे सरकल में M&P करवाते हो तो वहां पर आपको चार दिनों का समय लगने वाला है और अगर कोई कंपनी बिना किसी रीजन के आपका port मैसेज मतलब आपका UPC code जेनरेट नहीं करके दे रहा है तो उसको भ पहले जो भी कंपनी नए कस्टमर्स के लिए वहाँ पर 19 रुपया पे करती थी अब उनको वो चार्ज घटके पांच 24 पैसे हो चुके हैं मतलब वहां पर 70 फिस्दी का यहां पर उनका कटोती किया गया उस प्राइस में भी तो यहां पर कंपनी वालों को भी बहुत जादा फाइदा होने वाला जिनके पास बहुत सारे पोर्ट के तुरू से कस्टमर्स आते रहते हैं तो दोस्तों यही आज का छोटा सा न्यूज की भई MNP का टाइमिंग घटकर दो दिनों का यहां पर होने वाला है वो भी 30 सितंबर के बाद से तो दोस्तों उमीद करता हूँ आ पूल तेरी भारत मता की जाई दनेवाल